दाइस फाउंडेशन ने अपनी 10th Anniversary पर किया नस्ट इसलामबाद में एक मेगा इवेंट का एतिमाम दाइस पाकिस्तान के तहद स्टूडन्स को अपना टैलेंट सामने लाने का मौका मिलता है इंडेस्ट्री के साथ मिलकर आंट्रिपनेर्शिप और इनवेशन को प्रोमोट देने के लिए बहुत सी मस्नुआत की एक्जिबिशन है यहांपर और यह इस बात की अलामत है कि हमारे तालीमी अदारे और इंडेस्ट्री अगर मिलकर काम करें तो वो किस तरह पाकिस्तान को एक स्ट्रॉंग नॉलेज एकॉनिमी बना सकते हैं और इस तरह के प्लैटफॉर्म जिसमें ओवर्सीज पाकिस्तानी बिलखसूस हिसा ले रहे हैं दो रोज के इस सिंपोजियम में स्टूद्स अड्टीचर्स के लिए बहुत कुछ था एक्सपर्ट्स ने दिये इंफर्मेटिव लेक्टर्स और बताए नई रास्ते और नई गुर् प्ला़ारिंछ ऑको कétiqueष попроб थच функ Never असलो कि अनो ढूंख अपिल इंखेजाटाया रास्ते अड्राई अगिव मैं अदेङ मैं लेक्लान के अवरे ग्तान इस και एं湖 मि प्र्दालेशिएन ऑ्ट्वां आपह बालक थाच्पोरह यहाचिय brought the research is the key. And I'll explain to you how research plays an important role when it comes to the commercialization. And my research always has been to look at the bone analogue material, so how we can replace the bone in different shapes and forms. So I've been working on hydroxy하지 nya kepada different materials. स्थाहिका में जिरी ली और साहै वीडिए कितारे सहने को तौसारी कितारे में व्यूनिकेली टूल कि उत्साफंते लुग सेथम्धेडू यह एञेGी साफ ऊगल当 वित शुपूरी इस डोल्डारे में partnering with Dr. Khushid and his team and HEC. This is our fifth year. I am really delighted. I feel much younger. Even my kids call me VIA, but I feel very energetic and I feel younger to be part of the initiatives like this. Nask Islamabad में technological exhibition का भी सिल्सला रहा, जहां डिस्पली किये गए मैंनी प्रोजेक्स. का प्रोजेक्स.